बीते एक सप्ताह में indian rupees को लेकर के भारत और रूस के बीच में जो घमासान हुआ, ये हम सभी ने देखा है। और अब आगे चल के भविष्य में ऐसी दिक्कतें indian rupees को ना फेस करनी पड़े, इसलिए अब इस सेक्टर में RBI यानी कि Reserve Bank of India involve हो रहा है। जहां RBI कुछ ऐसा स्टेप लेने वाला है जिसके बाद indian rupees में ट्रेड करना भारत और दूसरे देशों के लिए और ज्यादा आसान हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम आपको सारी डिटेल्स देने वाले हैं, बस हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो इसकी शुरुआत तब होती है जब रशिया भारत को लेकर के दो बड़ी अनाउंसमेंट करता है। सबसे पहले रशिया कहता है कि वो जो कच्चा तेल भारत में एक्सपोर्ट कर रहे हैं, अब उसकी पेमेंट indian rupees नहीं बल्कि यूएस डॉलर, युआन और यूरो में की जाएगी। यहाँ तक कि कई भारतीय तेल कंपनियों ने चाइनीज करेंसी युआन में पेमेंट करनी शुरू कर दी, जहां पर रशिया का कहना था कि हमारा जो ट्रेड है चाइना के साथ में वो चार परसेंट से बढ़कर के करीब तेईस परसेंट हो चुका है और इंडिया से जो हमारा ट्रेड है वो सिर्फ तीन बिलियन डॉलर का है, यानी कि तीन बिलियन डॉलर का हम इंडिया से इंपोर्ट करते हैं, लेकिन उसके बदले करीब चालीस बिलियन डॉलर के आसपास हम एक्सपोर्ट करते हैं, जिसके कारण दोनों देशों के बीच में जो ट्रेड डिफरेंस है वो काफी ज्यादा है। और इसलिए रशिया ने डिमांड रखी कि अब पेमेंट जो है चाइनीज करेंसी युआन में की जाएगी। भारत की कुछ तेल कंपनियों ने ही सही, लेकिन रूस की इस बात को मान लिया गया। लेकिन उसी सप्ताह में रूस अनाउंसमेंट कर देता है कि अब भारत को दिए जाने वाले कच्चे तेल पर डिस्काउंट सिर्फ चार डॉलर रखा गया है। इसके अलावा रशिया कहता है कि हमारे पास करीब चालीस बिलियन indian rupees collect हो चुके हैं, जिसका हम ट्रेड में इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं, और इसलिए अब ना तो indian rupees में पेमेंट होगी, वहीं भारत को भेजे जाने वाले कच्चे तेल में जो डिस्काउंट था वो कम किया जा चुका है। इसके अलावा भारत को भेजे जाने वाले कच्चे तेल की जो शिपिंग कॉस्ट थी वो डबल की जा चुकी थी। और इसमें भारत को भी कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि भारत इसी सेम रेट पर United State, Iraq, Iran, UAE से तेल इंपोर्ट कर रहा था, इसलिए हमारा इंपोर्ट अब रशिया से कम होकर के इन सभी देशों पर बढ़ने ही वाला था कि रशिया को रियलाइज होता है कि इंडिया के साथ में अगर ये ट्रेड घटता है तो उनकी अर्थव्यवस्था पर एक बड़ा और गहरा इंपैक्ट पड़ने वाला है, क्योंकि आज हम रशिया का करीब 50 परसेंट क्रूड ऑयल इंपोर्ट कर रहे हैं और अगर ये सडनली बंद किया जाता है तो रशिया को इसका एक बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो जिसको लेकर के रशिया एंड इंडिया के बीच में बातचीत की गई और RBI यानी कि Reserve Bank of India इसमें इन्वॉल्व हुआ और अब खबर सामने निकल के आई है कि इसके लिए अब एक लिबरल स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर यानी एसओपी का गठन किया जाएगा, जिसमें ईबीआर यानी कि electronic bank realisation certification issue किए जाएंगे, जिसकी वजह से अब इंडिया और रशिया के बीच में जो ट्रेड है वो काफी इजीली किया जा सकेगा। अगर हम आपको इस एसओपी को सिंपली भाषा में समझाएं तो हम ऑलमोस्ट रशिया को करीब पांच बिलियन डॉलर के आसपास गुड्स एक्सपोर्ट करते हैं और रशिया से करीब चालीस बिलियन डॉलर के आसपास इंपोर्ट करते हैं। डेफिनेटली हमारा एक्सपोर्ट कम है, तो यहाँ पर इस एसओपी की मदद से हम जो भी रशिया को एक्सपोर्ट कर पा रहे हैं उसके बदले जो पेमेंट है वो रशिया की indian rupees में ही की जाएगी। इससे एटलीस्ट रशिया में जाने वाली करेंसीज 40 बिलियन डॉलर नहीं बल्कि 35 बिलियन डॉलर के आसपास रहेंगी। इसके अलावा रशिया का कहना है कि हमारा भारत के साथ में जो इंजीनियरिंग गुड्स एक्सपोर्ट है वो 11 परसेंट बढ़ चुका है, यानी कि अब भारत रशिया को सबसे ज्यादा इंजीनियरिंग गुड्स एक्सपोर्ट कर रहा है। आपको बता दें भारत आज बड़े इंजीनियरिंग गुड्स एक्सपोर्ट करने वाला कंट्री है, जिसमें सबसे ज्यादा शामिल है steel, turbine, automobile component, aerospace component and बहुत सारा इक्विपमेंट्स। और हमें इस बात को भी नहीं भूलना चाहिए कि जब भारत के अंदर गुड्स का प्रोडक्शन काफी बड़े स्केल पर हुआ, उसी समय यूनाइटेड स्टेट ने भारत से होने वाले इंपोर्ट को 25 कम किया, वहीं चाइना ने करीब 15 परसेंट तक कम कर दिया था। लेकिन रूस ही वो अकेला देश था जिसने इसको 11 गुना ज्यादा बढ़ा दिया। और अब RBI के इस एसओपी की मदद से इंडिया और रशिया के बीच में रुपीज में ट्रेड इजिली एंड स्मूथली की जा सकेगी। इस वीडियो पर आप क्या कहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।